जब पेशेंट्स को प्लान्ड सिजेरियन सेक्शन का टाइम दिया जाता है तो नॉर्मली वो बहुत ज़्यादा एंशियस हो जाते हैं कि ये सारा प्रोसेस किस तरह से होगा, हमें एक दिन पहले किस तरह से क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा। Most of the patients don't know a lot about details. So आज का सेशन उन पेशेंट्स के बारे में है जिनको उनके डॉक्टर्स ने प्लान्ड सिजेरियन सेक्शन का टाइम दिया हुआ है, यानी आप कल आ जाएं सुबह दस बजे के करीब ताकि आपका सिजेरियन ग्यारह बजे किया जा सके। और वो ये जानना चाहते हैं कि आज के दिन में यानी सिजेरियन सेक्शन से एक दिन पहले उन्होंने क्या करना है या क्या नहीं करना। होपफुली ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगा। अगर आपके डॉक्टर ने आपको डेट दी हुई है कि आपने इस डेट को आना है सिजेरियन के लिए, तो उससे एक दिन पहले हम एडवाइस करते हैं अपने पेशेंट्स को कि वो नाइस वार्म शॉवर ले लें, ताकि वो एक एक तो ये कि मदरहुड में एंटर होने के लिए फ्रेश फील करें, और दूसरा ये कि वंस आपकी सर्जरी हो जाएगी तो उसके दो से तीन दिन बाद तक आप शॉवर नहीं ले सकेंगे, तो इसलिए एक दिन पहले शॉवर लेना बहुत हेल्पफुल साबित होता है। इसके अलावा आपने जितनी भी ज्वेलरी पहनी हुई है, इवन अगर आपने नोज पिन भी पहनी हुई है तो आपने उसको भी रिमूव करना होगा, क्योंकि सर्जरी के दौरान कॉटरी यूज़ होती है, जो कि अगर आपने किसी भी किस्म का कोई मेटालिक ऑब्जेक्ट पहना हुआ है तो वो उसके उन पेशेंट्स के लिए बाज़ औक़ात कुछ मसाइल बन जाते हैं। सो, आपने अपनी ज्वेलरी रिमूव करनी है और आपने शॉवर ले लेना है। आपने कंफर्टेबल क्लोथ्स लेने हैं और रात को बारह बजे के बाद से लेकर ऑनवर्ड आपने कुछ नहीं खाना पीना, जिसको डॉक्टर एनपीओ या नथिंग पर ओरल भी कहते हैं। यहाँ पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पेशेंट्स को अगर रात को बारह बजे एनपीओ का कहा जाए तो वो लेट नाइट जो डिनर है वो बहुत हैवी ले लेते हैं। कैच पॉइंट ये है कि आपने जो रात का मील लेना है वो भी लाइट लेना है, ताकि ड्यूरिंग सर्जरी आपको वॉमिटिंग या किसी और किस्म का मसला ना हो सके। मॉर्निंग में, जिस मॉर्निंग में आपने सर्जरी के लिए जाना है, मेक श्योर कि आपने पानी भी ना लिया हो ताकि आपका एनपीओ बिल्कुल पूरा हो और ड्यूरिंग सर्जरी मसाइल ना हो सकें। अगर आपको आपके डॉक्टर ने दस बजे का टाइम दिया है तो कोशिश करें कि बिफोर हैंड आप हॉस्पिटल में पहुंच जाएं। जब आप हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे, लेबर रूम में आपको एडमिट किया जाएगा और आपके जो कपड़े हैं उनको तब्दील करवा के आपको ओटी किट फराहम की जाएगी ताकि आप उसको पहन लें और ऑपरेशन थिएटर में जाने के लिए तैयार हो सकें। मीनवाइल लेबर रूम का स्टाफ आईवी लाइन मेंटेन करेगा ताकि आपको ड्रिप दी जा सके और डिहाइड्रेशन से आप बच सकें। इसके अलावा आपको एंटीबायोटिक्स का टेस्ट डोज भी बाज़ औक़ात दिया जाता है। लेबर रूम में आपके वाइटल्स यानी आपकी pulse, blood pressure, temperature, respiratory rate और बच्चे के दिल की धड़कन सीटीजी में मॉनिटर की जाती है। यही वो टाइम होता है जिसमें एनेस्थेटिस्ट या बेहोशी के डॉक्टर आपसे आकर मिलते हैं और बेहोशी की चॉइस के बारे में डिस्कस किया जाता है। नॉर्मली हम रिकमेंड करते हैं स्पाइनल इंजेक्शन को, जो कि आपके एनेस्थेटिस्ट उस टाइम पे आपको बता देंगे। वंस ये सारी प्रेपरेशन हो जाए और थिएटर्स भी प्रिपेयर हो जाएं तो आपको थिएटर में शिफ्ट करवा दिया जाता है, जहां पे सर्जरी या प्रोसीजर को प्रोसीड किया जाता है। एंड पे मैं आपको ये बात गाइड करूंगी कि ये प्रोसीजर यानी सिजेरियन सेक्शन नॉर्मली 30 मिनट से लेकर 45 मिनट के दौरानिए का होता है, जिसके बाद आपको रिकवरी में शिफ्ट कर दिया जाता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि सिजेरियन सेक्शन की प्रेपरेशन और उससे एक दिन पहले जो प्री ऑप प्रेपरेशन है उसके बारे में ये वाला सेशन बहुत हेल्पफुल साबित होगा। Thank you very much.